भरत भूमि के अजय महायोद्धा महाराजा सूरजमल से लेकर देश के अन्नदाता किसान तक की कहानियों से देश और दुनिया सरोबार है। हम हैं आज देश के सबसे बड़े किसान आंदोलन के साक्षी रहे सीकर शेखावाटी की सरजमी पर, जहां पर श्री रतन सिंह जी गोठड़ा साहब हैं, जिन्होंने सीकर को बसाने में बड़ी भूमिका निभाई है और साथ ही साथ शिक्षा समाज सेवा के सफ़र को आगे बढ़ाने में इनकी महत्वपूर्ण भूमिका रही है। चाहे सीकर का ग्रामीण महिला शिक्षण संस्थान हो, किसान बोर्डिंग हो या फिर अन्य शिक्षण संस्थाएं, उसके सभी के प्रेरणा स्रोत और बड़े सहयोगी के रूप में आप रहे हैं। आदरणीय Ratan Singh Gothada साहब का बहुत बहुत स्वागत। सर, एक शिक्षक के नाते, किसान पुत्र के नाते और किसान बोर्डिंग, सीकर ग्रामीण महिला शिक्षण संस्थान और उससे पहले जो किसान आंदोलन जिसकी गूंज पूरे विश्व स्तर पर हुई, किस रूप में देखते हैं, किस तरीके का वो दौर था और उस दौर के बाद आज किस दौर में हम लोग आए हैं?
सीकर के किसान का मतलब है टोटली जाटों के द्वारा लड़ा गया आंदोलन। और जाट जागृति का किसी एक व्यक्ति को अगर श्रेय दिया जाए तो वो सर छोटू राम को है। उन्होंने सबसे पहले 1906 में अखिल भारतीय जाट महासभा मुजफ्फरनगर में स्थापित की थी। उसमें दो आदमी तो पंजाब के थे, दो तीन यूपी के थे और सब लोगों ने मिल कर के वो जाट सभा का गठन किया गया। और उसका अट्ठारहवां जो सम्मेलन था 1925 में, वो पुष्कर में हुआ। पुष्कर का पुष्कर का जो सम्मेलन था वो महाराजा कृष्ण सिंह भरतपुर के थे, उनकी अध्यक्षता में किया गया। तो आसपास के जो जाट थे, अपने इसको राजस्थान में मतलब बाईस रियासत थी छोटी बड़ी, तो उनके जो जा किसान थे, जाट थे, वो महाराजा उसमें पुष्कर वाले सम्मेलन में 1925 में शामिल हुए। और उस सम्मेलन का खास इधर क्या था, ठाकुर देशराज भरतपुर के थे, तो वहाँ यद्यपि जाटों का राज था, लेकिन राजा तो राजा ही है। उन्होंने ठाकुर देशराज ने वहाँ दूसरे जाटों को मतलब जागरूक करने का प्रयास किया, तो वहाँ की सरकार ने उनको वहाँ से भरतपुर से निर्वासित कर दिया। और ठाकुर देशराज ने अपना कार्य क्षेत्र जो था वो इधर शेखावाटी इलाके को चुना। तो जो यहाँ सम्मेलन हुए पच्चीस वाला, वो उसी के देख रेख में हुआ। पुष्कर में जब जाट उनको ये पता लगा कि स्टेज पर महाराजा कृष्ण सिंह खड़े होकर के उसने ये कहा कि मैं बहुत बड़ा भाग्यशाली हूँ कि मेरा जन्म जाट जाति में हुआ, तो बहुत तालियों की गड़बड़ाहट के साथ लोगों ने उत्साह किया और लोगों ने ये देखा कि ऐसे भी उठते हैं क्या जाट।
उनके तो दिमाग में था ही नहीं कि जाट जाट जिनको देखा था तो पहली दफ़ा उन्होंने इस तरह से देखा तो उनमें थोड़ा स्वाभिमान जगा। अब उस सम्मेलन के बाद में 1930 में फिर सम्मेलन हुआ दिल्ली में। वो जब महारानी जो ये वसुंधरा है उसके ससुर थे उदयभान सिंह, उनके नेतृत्व में हुआ। दो, दो, दो ही रियासत थी जाटों की, भरतपुर की और धौलपुर की। तो वो धौलपुर वाले के उसमें हुआ। तो वहाँ झुंझुनू जो नज़दीक पड़ता था दिल्ली के, इसलिए एक पन्ने सिंह जी देव रोड नाम के व्यक्ति थे, वो वहाँ गए और उस सम्मेलन में जाकर के उन्होंने कहा कि हमारे झुंझुनू में भी करो इस प्रकार का कार्यक्रम। तो 30 के बाद में 32 को झुंझुनू में हुआ, लगभग साठ हज़ार आदमी वहाँ झुंझुनू में इकट्ठे हुए। तो झुंझुनू में सीकर की तरफ से मेरे को ज़्यादा जानकारी इसलिए है कि सबसे पहले यहाँ जो जाटों का आंदोलन हुआ या जागृति की बात हुई वो गोठड़ा भूखराम से ही हुई सबसे पहले। तो गोठड़ा का आदमी उस समय पृथ्वी सिंह जी गोठड़ा थे, उनके नेतृत्व में एक हरदेव सिंह पलथाना के थे, दस पाँच आदमी वहाँ जाकर के झुंझुनू भी उसमें, और वो ठाकुर देशराज से मिले। तो उसमें ठाकुर देशराज जी थे, एक भरतपुर के कुंवर रतन सिंह जी थे जो पिलानी में अध्यापक थे, और एक अखिल भारतीय जाट महासभा के महामंत्री थे वकील एडवोकेट जमन सिंह जो अलीगढ़ यूपी के थे। तो ये खास जो नेता थे उनसे पृथ्वी सिंह जी मिले और उन्होंने ये कहा कि भाई आप पूरे देश के जाटों की स्थिति देखते हो तो सीकर की भी देखो आप। तो उन्होंने ठाकुर देशराज ने कहा, पृथ्वी सिंह जी ने उनसे मांग की कि हमारे सीकर में भी इस तरह का सम्मेलन करो। तो ठाकुर देशराज ने पृथ्वी सिंह जी को वचन दे दिया कि निश्चित रूप से सीकर में ऐसा सम्मेलन करेंगे। लेकिन सीकर का जो राव राजा था कल्याण सिंह, उसको आंतरिक मामलों में स्वतंत्रता थी कि वो किसी को सम्मेलन होने दे या न होने दे। तो इसलिए जैसे ही उसके सामने कोई बात आई तो उन्होंने राजनीतिक सम्मेलन करने का इनकार कर दिया। तो अब यहाँ के लोगों ने फिर क्या किया ठाकुर देशराज के नेतृत्व में कि उन्होंने एक ये ये बात सोची कि भाई ये सम्मेलन तो होने नहीं देंगे, और उधर उन्होंने पृथ्वी सिंह जी को आश्वासन दे दिया। तो सबसे पहले उन्होंने पलथाना गांव में जाकर के, यहाँ सीकर ठिकाने में पाँच सौ पचपन गांव थे, तो एक एक गांव का एक एक आदमी बुलाया कि पलथाना में सभा है, तो पाँच हज़ार आदमी इकट्ठे हुए वहाँ। और ठाकुर देशराज के नेतृत्व में ये सब लोग लीडर थे, झुंझुनू के सरदार लाल सिंह जी थे। और उन्होंने फिर ये बात वहाँ तक की पाँच हज़ार लोगों की उपस्थिति में कि हम यहाँ एक धार्मिक सम्मेलन करेंगे। सम्मेलन का नाम रखा जाट प्रजापति महायज्ञ।
और उसकी परमिशन यहाँ के राजा के लेने के बजाय सर बीचम एक अधिकारी था जयपुर में, तो उससे जाकर के उन्होंने डायरेक्ट स्वीकृति ले ली कि हम सीकर में एक इस प्रकार का धार्मिक आयोजन करना चाहते हैं। तो उनको परमिशन तो दे दी और नीचे ये नोट लगा दिया कि उस कार्यक्रम में राजनीतिक चर्चा नहीं होगी। इस शर्त के साथ उनको परमिशन दे दी। अब वो जो सम्मेलन था वो जाट महाप्रजापति महायज्ञ, वो 20 जनवरी 1934 से शुरू हुआ और ये जहाँ कोर्ट है या जाट बोर्डिंग है, इस यहाँ कार्यक्रम में शुरू हुआ तो उसमें लगभग एक लाख आदमी मतलब इकट्ठे हुए उस कार्यक्रम में। और वो कार्यक्रम चला 20 जनवरी से सात दिन तक लगातार चला। सात दिन की बात थी। सातवें दिन यहाँ हाथी को ला करके और उसका जुलूस निकालने की बात की तो दरबार को कल्याण सिंह को किसी ने कह दिया कि भाई जाट अगर हाथी पर निकल गया तो यहाँ फिर बचेगा क्या। तो उन्होंने उस हाथी को चुरा दिया और वो सम्मेलन, वो जुलूस वाला कार्यक्रम उस समय कैंसिल हो गया। तो जाटों में फिर दोबारा जोश आया और जोश आने के बाद में उन्होंने उस कार्यक्रम को फिर चालू रखा। तो इस प्रकार से सात दिन के बजाय दस दिन तक वो कार्यक्रम हुआ। उसमें सर छोटू राम की भूमिका विशेष रूप से थी। वो आए यहाँ, उनको प्रोत्साहित किया और राजा से भी फिर ये कहा कि भाई धार्मिक कार्यक्रम है, क्यों आप इस प्रकार के कार्यक्रम करते हो, क्यों लोगों को इनकार करते हो, मतलब धार्मिक कार्यक्रम है, इसमें आपको भी सहयोग देना चाहिए। तो राजा को किसी ने समझाया तो समझ में आ गई कि भाई जाटों से लड़ना थोड़ा ठीक नहीं है। तो फिर ये तय हुआ कि हाथी जो है वो एक आवाज़ भी उठी कि अब जाट जो है वो एक सौ एक हाथियों पर जुलूस निकालेंगे। उधर सर छोटू राम के नेतृत्व में जाटों की जितनी रियासत हैं, नाभा, पटियाला, जींद, लाहौर, तो वहाँ के जितने हाथी हैं वो सब आएंगे और इधर भरतपुर और धौलपुर के जितने हाथी हैं वो सारे आएंगे। तो इधर थोड़े जयपुर आ गए और इधर वाले पिलानी पहुँच, झुंझुनू पहुँच गए, ऐसा हवा हो गई। तो जाट एक सौ एक से निकालेंगे, एक सौ एक से निकालेंगे, ऐसा राजा दरबार को किसी ने बता दिया। तो कहा कि इस तरह से ये लड़का ठीक नहीं है। तो फिर ये समझौता हुआ। फिर यंग एक बड़ा अफसर था यहाँ, पुलिस का अफसर था जयपुर का, तो वो भी आया। तीन चार लोग मिल करके फिर राजा से ये बात हुई कि भाई राजा ही हाथी उपलब्ध कराएगा, उस पर ये जुलूस निकलेगा, लेकिन शर्त यह है कि उस पर जाट नहीं बैठेगा। जो सम्मेलन का जो कार्यक्रम था उसका यज्ञपति मंडावा का जो आर्य समाज का बड़ा बड़ा पंडित था खेमराज, उसको बैठा देंगे, चार वेद रख देंगे। और जाटों ने फिर ये किया कि सरदार लाल सिंह जी का लड़का था नरेंद्र सिंह, गोद में उसको भी बैठा दिया अपनी जिद पूरी करने के लिए। तो वो जुलूस जो निकला वो लगभग एक लाख आदमी उसके पीछे थे, बड़े अच्छे ढंग से निकला। अगर आप चाहें तो मैं उसकी कॉपी आपको दे दूंगा कि पूरा जुलूस किस किस तरह से निकला, कैसे कैसे वो सम्मेलन हुआ। तो ये इस प्रकार से दस दिन सम्मेलन हो, हो गया, यहाँ धार्मिक कार्यक्रम हो गया। अब राजा को किसी ने कान भर दिए कि ये, ये सम्मेलन जाटों ने इसलिए किया है कि तेरा राज ख़त्म करने के लिए। इसलिए इन लोगों ने उसके बाद आर्य समाज के लोग जो थे, उस ये बड़े बड़े विद्वान लोग थे, जाटों को जनेऊ दी, पंडित बनाया गया। तो अब इन लोगों ने जगह जगह जब किसान गए उस कार्यक्रम के बाद में, तो जो ठाकरों के गांव थे, जैसे तारपुरा था, दूजो थी, और और दूसरे गांव थे, सिंहासन थी, इधर पाटेदा था, तो उनमें जाटों की जनेऊ को तोड़ दिया। और उन लोगों ने कहा आए हो तुम पंडित कहाँ के, बड़ी प्रताड़ना करने लगे जाटों को। जैसा भी जाट आया उसको कूटना पीटना शुरू किया। फिर बहुत बड़ा आंदोलन चला। तो उस आंदोलन में बाद में लड़ते झगड़ते, बड़ा इतिहास है, ये किताब में है, आपको दे दूंगा मैं कॉपी। तो उस उसके बाद में फिर धीरे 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 चलते लंबा चला ये अड़तीस तक, चौंतीस से अड़तीस तक। तो लंबा जा कर के फिर आपस में इनमें समझौता हुआ।